हे वेलकाम बैक टू आट चैनेल दोस्तो अचकी इस प्रिमाम बात काने वाल है हाउ डू सेट आप एप लोग कोई भी एप्लिकेशन और गेम को पास्वार्ट डाल के लोग कर सकते हैं दोस्तो सबसे पहले इस डिबाइस में सीकूर फोल्डर सेट आप करना होगा उसके बाद हम एप्लिकेशन लॉग कर पाएंगे इस फोल्डर को सेट आप करने के लिए सेटिंग्स में जाएए सेटिंग्स ओपेन करने के बाद यहां साजवार पे फाइंड करना है सीकूर फोल्डर अब इस इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करके सीधा सीकूर फोल्डर ओपेन कर सकते है या तो phone settings open करने के बाद scroll guard to way नीची की ओड़ जाईए Next security and privacy उसके बाद more security settings दोस्तो यहां पर आपको एक दो उपर में secure folder देखने को मिल जाएगा come to secure folder यहां country बटम पे टैप करके setup शुरू करेंगे दोस्तो secure folder एक्सेस करने के लिए Samsung account add करना पड़ेगा अगर आपके पास पहले से ही कोई Samsung account है तो उसे signing कर लिजिए अगर नहीं है तो mobile number और email ID डलके एक नया account create कर सकते है तो मेरे पास एक Samsung account था मैं उसको add कर लेता हूँ इसके बाद Samsung account का all terms and conditions एग्री करना होगा one to faster way to signing इससे cancel कीजिए permission for secure folder next continue करे दोस्तो secure folder create हो रहा है folder ready होने में थोरा समय लगेगा तब तक integer कीजिए इस folder को protect करने के लिए pin, password और pattern lock set कर सकते है मैं इन में से pin lock को चून लिया pin डाले के बाद यहाँ ठीक लगा के continue करे next same pin डाल के confirm कर दिजिए turn on reset with Samsung account अगा secure folder का password का भी भूल जाते है तो Samsung account के जरिए password reset कर सकते है तो इससे turn on कर दिजिए इसके अलबाद secure folder access करने के लिए fingerpin lock को भी add कर सकते है next secure folder के अंदर कुछ ऐसा interface देखने को मिलेगा इसमें photo, video, important document hide कर सकते है इसके साथ app hide और application पर lock भी लगा सकते है इन से भी features को उपएक करने से पहले मैं आपको कुछ importance settings के और में बात आता हूँ यहां three dotted line पर tap करके settings में जाए यहां lock time में जाके pin, password या pattern set कर सकते है auto lock secure folder by default when screen turn off set रहेगा इससे change करके as time I live an app set कीजिए इससे क्या होगा जैसी आप secure folder से बाहर जाएंगे यह तुरंत lock हो जाएगा notification and data इसके अंदर से notification hide रहते हैं अगर आपको notification चाहिए तो उसका permission allow कर सकते हैं add secure folder to app screen phone की home screen पर जहां सारे apps रहते हैं वहां पर secure folder का icon दिखाई देगा उसको हाइट रख सकते हैं दोस्तों इसके अलवा customize tab में जाके इसका name color और icon style change कर सकते हैं app lock secure folder के अंदर game या application को बहुत असनी से lock कर सकते हैं कोई भी application lock करने के लिए plus icon पर tap करना हैं फिर आपके समने कहीं सरे option आएगा डायक play store से app download करके lock कर सकते हैं galaxy store से game download करके lock कर सकते हैं या फिर जो application हमारे phone में already install किया हुआ है उसका clone बना के lock कर सकते हैं दोस्तों हमारे phone में पहले से ही Amazon, Flipkart, Instagram, Snapchat और WhatsApp इंस्टल करके रहागा था आप इनसे भी application को lock करेंगे यहां tick लगाने के बाद add करना है तो जैसे कि आप देख सकते हैं उसे भी application secure folder के अंदर install हो चुका है दोस्तों उसके बाद Samsung के app skin से उसका जो main application था उसे uninstall कर दीजिए और उसका जो clone version हमने install किये थे उस secure folder से access कर सकते हैं आप चाहे तो दोनों जगाव में दो अलाग-अलाग horse app एकॉंट भी यूज कर सकते हैं दोस्तों आप जो application secure folder के अंदर install किया हुआ है उसके एक shortcut क्रेट करके app lock features उपेड कर सकते हैं secure folder open करने के बाद plus icon पे tap करके दूसरे कोई भी app या game add कर सकते हो उसके बाद जिस app को home screen पे add करना है उस पे tap and hold करें फिर आपके समने add to home का pop up आएगा अब इसको home screen पर add कर लिजिए इससे क्या होगा Samsung की जो main app screen है वहाँ पे application add हो जाएगा हमने whatsapp और amazon का shortcut create कर लिया था आद में जब app open करेंगे आपको password डालना पड़ेगा तो दोस्तो इस तरीके से secure folder के अंदर app lock कर सकते हैं एब लोग के अलबा इस device का कहीं सर hidden settings और problem related वीडियो अमारे चैनल पर upload किया हुआ है आप देख सकते हैं उमीद करते हों कि application lock करने का वीडियो आपको बहुत पसंद आये होगा तो इस वीडियो को like करके हमने चैनल सबस्विप करना ना भूले झाले